हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे ये बेडशीट का डिज़ाइन। ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है। इस डिज़ाइन से आप कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से बनता है। डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए कपड़े की मैंने कटिंग कर ली है। दो ब्लॉक लिए हैं, दो कलर लिए हैं, एक लाइट चाहिए एक डार्क चाहिए। कपड़ा मैंने यहाँ पर कॉटन का लिया है, आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। दो पीस कट किए हैं, दोनों सेम साइज के हैं। इस तरह से बराबर करके रख लेंगे। मेजरमेंट में है दस इंच और इस साइड से भी दस इंच है। दस बाई दस इंच के दो पीस हैं। ये कॉर्नर है और ये कॉर्नर है, यहाँ तक हमें लाइन लगा देनी है। इसके बाद जितना सिलाई के लिए हम कपड़ा लेते हैं उतना एक और लाइन लगा देनी है यहाँ पर। और ये दूसरी साइड है, यहाँ भी इसी तरह ये लाइन लगा देनी है। इसके बाद ये साइड है, ये कॉर्नर यहाँ से यहाँ तक लाइन लगा देंगे। यहाँ पर भी हमें इसी तरह जितना सिलाई के लिए लेते हैं उतना रख के यहाँ पर लाइन लगा देनी है। दूसरी तरफ में भी मार्किंग हो गई है। अब ये साइड की जो मार्किंग है यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। ये भी इसी तरह लगाएंगे। यहाँ पर सिलाई मैंने लगा दी है। इसके बाद ये हमारी यहाँ पे क्रॉस आया है, यहाँ पे इस तरह सीधी लाइन लगा देनी है यहाँ पर। और इस साइड को भी ये जो क्रॉस है ये लाइनें हमारी एकदम बराबर आनी चाहिए, तभी डिज़ाइन बराबर बैठेगा, नहीं तो झोल आ जाएगा कपड़े में। अब कटिंग कर लेंगे। तो पहले हमें ये सेंटर की लाइन है, इसे कट कर लेना है। इसके बाद ये लाइन ऐसे कट कर लेंगे और ये लाइन जो लगाई है ये भी इसी तरह कट कर लेनी है। इसके हमारे आठ हाफ ट्रायंगल बन जाएंगे, तो बार बार हमें कपड़ा कट करके नहीं लगाना पड़ेगा। इस तरह हम काटेंगे तो ये हमारे जो हाफ स्क्वायर है ज़्यादा बनते हैं। इस तरह से हम कटिंग करेंगे तो हमारे आठ हाफ ट्रायंगल इकट्ठे बन के रेडी हो जाएंगे। कटिंग कर दी है। अब यहाँ पर हमें इस तरह से प्रेस कर लेनी है और ये कपड़ा इस तरह टर्न करना है और ये सिलाई पे अच्छे से प्रेस कर देनी है। यहाँ पर क्या है, ये डिज़ाइन बनाना है तो हमें प्रेस बहुत करनी पड़ती है। जब भी हम सिलाई लगाएंगे, कटिंग करेंगे तो प्रेस करेंगे, जिससे कि फिनिशिंग भी अच्छे से आएगी और ये पॉइंट से पॉइंट भी एकदम बराबर बैठेंगे। तो इसी तरह ये सारे पीस रेडी कर लेने हैं। प्रेस करने के बाद ये कॉर्नर इस तरह से निकल आते हैं, इनको हमें कट कर लेना है। बाकी भी इसी तरह कट कर लेंगे। ये आठ हाफ ट्रायंगल बन के रेडी हो गए हैं। तो इसको हम मल्टी कलर का बनाएंगे। आठ मैंने और कर लिए हैं, इसी तरह से कट किए हैं। जैसे ये कट किया है तो यहाँ पर कलर अलग अलग है, वाइट कलर सेम ही है, बाकी कलर अलग अलग हैं। आठ आठ पीस हो गए हैं ये सारे। अब इनको हमें अरेंज करना है, तभी डिज़ाइन बनेगा। सबसे पहले ये पीस लगाएंगे। इस पीस को हमें इस तरह से रखना है। ये दूसरा पीस है इसी का हाफ ट्रायंगल, इसको इस तरह से मिला के रखेंगे तो ये इस शेप में आ जाएगा।
इसके बाद ये कलर रखेंगे। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से रख लेंगे, रख सकते हैं। तो ये इस तरह से लगाना है, इसको छोड़ के फिर लगाएंगे एक ये, उसके बाद ये दूसरा इसके साथ ऐसे लगाएंगे। इसके बाद ये पीस लगाना है। तो ये वाइट हमारा इस शेप में आया है। अब ये हमारा ये भी इसी तरह बनना चाहिए, जैसे ये कलर वाले बन रहे हैं ये भी इसी तरह बनने चाहिए। और इसी के साथ इसका ये दूसरा पीस लगेगा, ये इस तरह से ऐसे बन जाएगा। अब देखिए ये पीस यहाँ पर ये लगेगा इस तरह से। ये मैंने अगला कलर लगा दिया है यहाँ पर, और ये वाइट इस तरह से बन गया है। तो इस तरह बन गया है। अब ये ऊपर का खाली है, तो यहाँ पर हाफ ट्रायंगल लगेगा हमारा एक ही, इस तरह से ऐसे लगा देंगे। इसको इस तरह से लगाना है, ये वाइट जो वाइट की शेप है ऐसे आ जाए। तो ये हमारे आठ पीस लग गए हैं। इस तरह से सारे पीसेस लगा दी है। अब इनको इसी तरह हमें सिल लेना है। तो पहले मैं आपको इतना बताऊंगी, उसके बाद अगला करेंगे। जैसे पीसेस रखे हैं इस तरह से सिलते हैं इनको। दोनों पीस सिल दिए हैं, इस तरह से सिले हैं। अब इनको इस तरह से सिल देना है। यहाँ पर ऐसे रखेंगे और कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब देखिए ये पीस मैंने सिल के रेडी कर दिया है। इस तरह से ये पीस बना है, ये एक पीस बना है। इसी साइज के मैंने ये चार पीस और बना लिए हैं। अब इन पीसेस को हमें ज्वाइन करना है। तो ये पीस इस तरह से ऐसे लगाएंगे। इसके बाद ये दूसरा पीस है, ये इस तरह लगाएंगे। जिस तरह ये बना है उसी तरह ये बनाया है, और इसी तरह ये अगला पीस ऐसे लगा देंगे। तीन पीस लग गए हैं, ये चौथा है, ये भी इस तरह लगा देंगे। चारों पीसेस लगा दी है। अब इनको सिलना है। ये पीस इसके साथ सिलेंगे तो ये कॉर्नर से इनका ध्यान में रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। और इसके बाद ये अगला पीस सिलेंगे और ये पीस भी इसी तरह सिलेंगे। सारे पीस सिल के रेडी करते हैं। अब देखिए सारे पीसेस मैंने ज्वाइन कर दिए हैं। डिज़ाइन हमारा इस तरह से बना है। अब यहाँ पर ये मैंने इतना डिज़ाइन बनाया है। अगर आपको जैसे बड़ा डिज़ाइन बनाना है इसका, तो इस तरह से ये देखिए पूरे पूरे पीसेस मैंने यहाँ पर लगाए हैं। जब दूसरी लाइन स्टार्ट करनी है तो यहाँ पर हाफ ट्रायंगल आएगा, बाकी पूरे पीस इस तरह से आएंगे। सारे जितना बड़ा बनाना है इस तरह से ही हमें पीसेस लगाने हैं। ये जो फ्रंट लाइन है ये हमारा पूरा इसी तरह बनेगा, ये पूरा होल बनेगा। और यहाँ से हाफ ट्रायंगल लगा है, दूसरी में हाफ ट्रायंगल लगना है यहाँ पर। उसके बाद ये पूरा आएगा। और इस तरह से जब लास्ट में हमें पूरा बड़ा डिज़ाइन बनाना है तो लास्ट में ये देना है, तभी हमारा इस तरह से डिज़ाइन कंप्लीट होगा।
तो इतना पैटर्न मैंने बनाया है, ये बना है यहाँ से 16 इंच बना है और यहाँ से 32 इंच बना है। यहाँ से 16 इंच है, यहाँ से 32 इंच है। तो अगर आपको जैसे कुशन कवर बनाना है तो ये इतने पीस हमारे दो पीस जोड़े हैं मैंने यहाँ पर, ये भी यहाँ पर 16 इंच आ रहा है। तो ये 16 बाई 16 का इतना हो जाएगा, इतना हमारा कुशन कवर का डिजाइन बन जाएगा 15 बाई 15 का। इसकी हमें बेडशीट बनानी है, तो इसी तरह जैसे मैंने ये फर्स्ट रो लगाई है, सेकंड इस तरह से लगानी है, इस तरह लगाते जाना है। जितना आपको लंबा चाहिए उस हिसाब से यहाँ से पहले फर्स्ट रो को मेजरमेंट कर ले। जैसे आपको सिंगल बेडशीट बनानी है उस हिसाब से यहाँ से ये रो है फर्स्ट बनेगी, उसके बाद बाकी रो इस तरह बनेगी, तो ये हमारी सिंगल बेडशीट बन जाएगी। डबल बेडशीट बनानी है तो भी आप अपना मेजरमेंट ले लें जिस हिसाब से आपको बनानी है, और साइडों में बॉर्डर भी दे सकते हैं। इस डिज़ाइन से आप कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं, जैसे कुशन कवर बना सकते हैं, पिल्लो कवर बना सकते हैं, बेडशीट बना सकते हैं, टेबल का कवर बना सकते हैं, कुछ भी आप अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। डिज़ाइन आपको कैसा लगा? डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। डिज़ाइन बनाने के लिए कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो ये कपड़ा मैंने कट कर लिया है। तो कपड़ा मेजरमेंट में जैसे ये दोनों पीस सेम साइज़ के हैं, तो ये है छः इंच, यहाँ से भी छः इंच है, दोनों सेम साइज़ के हैं। और ये चार पीस हैं इस कलर के, तो ये भी सेम साइज़ के हैं। ये भी, ये मेजरमेंट में है साढ़े तीन इंच, यहाँ से भी साढ़े तीन इंच है। ये सारे पीसेस सेम साइज के हैं, चार इस कलर के लिए हैं, चार इस कलर के लिए हैं। इन पीसेस को रेडी करना है, तो जैसे सीधी साइड हमें ऐसे रख लेनी है इस पीस की, और यहाँ से ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है, यहाँ से लाइन लगा देंगे। ये लाइन लग गई है, ये लाइन इसके ऊपर भी हमें इसी तरह लगा देनी है। इसके बाद ये पीसेस है, इनके ऊपर लाइन लगानी है। जैसे ये पीस है, इसके ऊपर हमें इस तरह लाइन लगा देनी है, और इसके बाद हमें जितना सिलाई के लिए रखते हैं उतनी लाइन लगा देनी है। ये दूसरी साइड है, यहाँ भी इसी तरह लाइन लगा देंगे। ये सारे पीस मार्किंग कर दी है, और ये पीस है, ये भी मैंने मार्किंग कर दी है। मार्किंग हो गई है। अब इन पीसीस को हमें इन पीसीस के साथ ज्वाइन करना है। तो जैसे ये पीस है, इसे हमें इस तरह से रखना है। ये तिरछी लाइन है, इस तरह से ऐसे रखेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पर ये इस कलर का पीस लेना है, इसे भी हमें इसी तरह रखना है। ये जो लाइन है और इन दोनों की जो लाइन है मिला के ऐसे रखेंगे, और इस साइड में ये दूसरा पीस इसी तरह ऐसे रखना है। एकदम बराबर करके हमें इस तरह रख लेने हैं पीसेस। तो ये पीस सेट हो गए हैं। अब हमें ये साइड की जो लाइन है ये सिलाई लगानी है, यहाँ तक लगा देंगे।
तो देखिए सिलाई लग गई है। ये हमारी साइड की लाइन है, यहाँ से हमें इस तरह से सिलाई लगानी है और यहाँ से टर्न करते हुए मशीन को यहाँ तक सिलाई लगा देनी है। ये पीस हमारा इस तरह से, ये लाइन हमारी देखिए बराबर आ गई है। इसे हमें जैसे सेंटर की जो लाइन है यहाँ से ऐसे कट कर लेंगे। तो कट हो गए हैं, दो पीस बन गए हैं। अब यहाँ पर प्रेस करके हमें इन पीसेस को इस तरह से ऐसे कर लेना है। तो हमें क्या करना है, पहले इसी तरह हमें जैसे है पीस उसी तरह प्रेस कर लेनी है। इसके बाद इन पीसेस को हमें ऐसे करना है फोल्ड, और ये भी इसी तरह कर लेंगे और इस तरह हमें इनको सीधा कर लेना है, ऐसे प्रेस हो जाएगी। तो ये इस शेप में हमारे पीसेस आ गए हैं दोनों। अब ये हमारा सेंटर है इसका और ये हमारा कॉर्नर है। यहाँ से फिर से हमें सीधी लाइन लगानी है और ये दूसरा पीस है, यहाँ पर भी हमें मार्किंग कर लेनी है, लेकिन ये मार्किंग हमारी एकदम बराबर आनी चाहिए, ये कॉर्नर ये कॉर्नर। इसके बाद देखिए ये पीस मैंने मार्किंग करके रखा है इस तरह से, इसे हमें यहाँ पर सेंटर में लगा देना है। ये मार्क कॉर्नर है और ये कॉर्नर है, यहाँ सेंटर में ऐसे लग गया। अब यहाँ से हमें सिलाई लगा देनी है, ये साइड वाली सिलाइयाँ लगानी है और ये पीस इसके ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ पर दोनों में सिलाई लगा दी है साइड से। ये सेंटर वाली जो लाइन मार्किंग है हमारी, इसे हमें कट कर लेना है, ये भी इसी तरह कट कर लेंगे। तो ये बन गए हमारे चार पीसेस। अब जैसे ये पीस है इसे हमें इस तरह से खोलना है और यहाँ पर प्रेस कर लेनी है। तो यहाँ पर मैंने प्रेस कर दी है। प्रेस करने के बाद जैसे ये हमारे कॉर्नर्स आ जाते हैं इस तरह से, इनको हमें एकदम बराबर रख के कट कर लेना है। ये भी हमें ऐसे कट कर लेना है। सारे पीसेस इसी तरह रेडी कर लेंगे। तो ये बन गए हमारे चार पीसेस। इसके बाद ये पीस है दूसरा, इसे भी हमें इसी तरह बनाना है। इसका क्या, ये मैंने चेंज कर दिया है और ऊपर हमारे ये आएंगे, लेकिन हमारा बनेगा इसी तरह। तो इसको हम इसी तरह बना लेंगे। जैसे ये पीस इसके साथ यहाँ पे लगाएंगे बराबर रख के, और ये इस तरह से लगाएंगे और यहाँ पर लगा देंगे सिलाई। तो इसी तरह जैसे पहले रेडी किया उसी तरह हमारा ये बनेगा। तो ये चार पीस भी रेडी हो गए हैं, ये मैंने पहले किए थे। तो ये हमारा जैसे मैरून कलर है बीच में आया है और ये हमारा लाइट कलर का बीच में आया है। तो है सेम साइज के, सेम हमारे जैसे हैं, ओनली हमारा यहाँ से जो है वो ये कलर आया है, यहाँ पर ये आया है। तो ये चार पीस हैं और ये भी चार पीस हैं। इस कलर के चार पीस मैंने और बनाए हैं, ये आठ पीस हो गए। और इस कलर के ये हमारा बीच में जो लाइट कलर है ऐसे चार पीस और बनाए हैं, आठ ये हो गए हैं। टोटल हमारे ये सोलह पीस हो गए हैं। तो अब इनको सेट करेंगे तभी डिजाइन हमारा बनेगा। पहले मैं ये कलर रखूंगी, इस तरह से रखा। अब ये मैं दूसरा लूंगी, दूसरे को हम ऐसे रखेंगे, ये देखिए हमारा इस तरह बन जाएगा। फिर से हमें ये कलर लेना है, यहाँ पर रखना है और ये दूसरा कलर है, इसे ऐसे लगाना है और ये तीसरा पीस इस तरह से लगेगा और ये हमारा ऐसे आ जाएगा। इसके बाद देखिए ये फिर से मैंने ये लगा दिया है और इसके बाद हम ये लगा देंगे। ये इसके नीचे लगा दिया और ये इसके नीचे, ये इस तरह से लगेगा। तो ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से ये जिग जैग में बनता जाएगा। इसके बाद हमें फिर से ये कलर लगा देना है। ये लाइन हमारी इसकी लगेगी। इसके बाद हमारे ये लाइट कलर के लगेंगे। सारे पीसेस ज्वाइन कर दिए हैं। अब इनको इसी तरह सिलना है। तो जैसे सिलेंगे कैसे, जैसे एक लाइन हम इस तरह से सिलेंगे, जैसे लाइन रखी है उसी तरह सिल देना है। जैसे ये पीस इसके साथ सिलेंगे और ये इसके साथ, इसी तरह हमें ये लाइन पूरी सिल देनी है। इसके बाद ये भी लाइनें इसी तरह सिलेंगे। सारे पीसेस इस तरह से सिल दिए हैं। अब इनको हमें इस तरह से सिलना है इन पीसेस के साथ। तो यहाँ पर ये है जो हमारे को, ये सिलाइयाँ कॉर्नर हमारे बराबर आने चाहिए और ये पीस इसके साथ सिल देंगे। देखिए ये भी सिलाइयाँ लगा दी हैं। तो इस तरह पूरा हमारा सिल गया है। तो डिज़ाइन हमारा इस तरह से दिख रहा है। तो ये डिज़ाइन हमारा बन गया है। तो जिग जैग वाला डिज़ाइन हमारा ये बना है। डिज़ाइन आपको कैसा लगा, डिज़ाइन आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो में।